नमस्कार दोस्तों, टीडीएस से बचने का एक महत्वपूर्ण उपाय है form 15G 15H submit करना। आज की इस वीडियो के थ्रू form 15G 15H से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर जानने का हम प्रयास करेंगे। देखिए, आज की इस वीडियो में कवरेज क्या-क्या है, हमारे पास क्या क्वेश्चंस है कवर करने के लिए। Why we use form 15G 15H, income eligible for the purposes of form 15G 15H, यानी 15G 15H भरने के लिए कौन सी इनकम एलिजिबल होती है, यानी आप कौन सी इनकम पर 15G 15H भर सकते हैं और किस पर नहीं भर सकते। Who can file form 15G 15H, 15G 15H कौन भर सकता है। How to fill form 15G 15H, 15G 15H भरने का, इन फॉर्म्स को भरने का क्या तरीका है, क्या मैनर है। What is the last date of filing form 15G 15H, 15G 15H भरने की लास्ट डेट क्या होती है sir. What is the difference between form 15G 15H, and last में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मुझे लगते हैं आपकी सूचना में, आपकी इंफॉर्मेशन में लाने जरूरी हैं, मैं उन्हें आपके साथ आज की इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। मेरा पहला प्रश्न है दोस्तों आपके सामने, why we use form 15G 15H to save deduction of tax at source. यदि आप चाहते हैं कि आपको कोई ऐसा पेमेंट आने वाला है जिसके ऊपर टैक्स कटने की संभावना है, यानी टीडीएस कटने की संभावना है, तो आप रिलेवेंट पेयर को, यानी जो व्यक्ति आपको वो इनकम देगा, उसे आप अगर form 15G 15H submit कर देंगे तो वो व्यक्ति अब आपका टीडीएस नहीं काटेगा। सो बेसिकली 15G 15H का पर्पज है to save deduction of tax at source. It is a declaration, it is not a certificate. A very important point sir, ये घोषणा पत्र है, ये कोई सर्टिफिकेट नहीं है। घोषणा पत्र यानी जो भी पेई है, से फॉर एग्जांपल आपने मुझे इंटरेस्ट देना है 1 लाख का, मैं आपके पास में आया, बोला साहब मेरा 15G ले लीजिए, अब आप टीडीएस नहीं काटिए, तो मैं एक घोषणा कर रहा हूं। क्या घोषणा कर रहा हूं साहब, मेरा जो भी रिलेवेंट इनकम है इस साल का, उस पर टैक्स लायबिलिटी निल होगी, इसलिए आप प्लीज टीडीएस मत काटिए। यही 15G 15H का मूल आशय है। And I can again say crux of the declaration is that the estimated total income of the previous year in which the relevant income is to be included in computing assessee's total income will be nil. तो आप यदि ये पर्टिकुलर इंटेंशन के साथ आना चाहते हैं तो 15G 15H आपके लिए एक बेहतर विकल्प है। कौन सी इनकम एलिजिबल है for the purposes of filing 15G 15H? 15G 15H भरने के लिए कौन सी इनकम एलिजिबल है दोस्तों? 1, dividend income under section 194। Interest पर दो प्रकार के टीडीएस का प्रावधान है, interest on securities under section 193 and interest under section 194A other than interest on security. दोनों प्रकार के इंटरेस्ट पर 15G 15H का फॉर्म सबमिट किया जा सकता है।
Insurance commission which is subject to TDS under section 194D। इसी प्रकार से लाइफ इंश्योरेंस की मैच्योरिटीज जो आती हैं उन पर 194DA में टीडीएस कटता है, वहाँ पर भी आप 15G 15H सबमिट कर सकते हैं। अगर कोई प्रोविडेंट फंड संबंधी विड्रॉल है तो सेक्शन 192A में टीडीएस का प्रावधान है। अगर आप चाहते हैं आपका टीडीएस न कटे तो वहाँ पर भी आप 15G 15H सबमिट कर सकते हैं। और सेक्शन 194I में जब किसी व्यक्ति को रेंट का भुगतान होता है और वो चाहता है कि मेरे रेंट पर टीडीएस न काटा जाए, तो ऐसा व्यक्ति भी 15G 15H relevant payer को सबमिट कर सकता है। ये बात ध्यान रखिएगा सर, हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को 15G 15H नहीं फाइल करना, हमें तो पेयर को वो पर्टिकुलर 15G 15H, pair का मतलब है मान लीजिए ए एक पर्सन है और मैं बी हूँ और ए मुझे इस साल 3 लाख रुपए का किराए का भुगतान करेगा, ठीक है, तो ऐसी परिस्थिति में मैं एज बी ए के पास में अप्रोच कर सकता हूँ कि साहब आप मेरा टीडीएस न काटिए। अब क्या 15G 15H इस पोजीशन में दे सकते हैं या नहीं दे सकते, इस क्वेश्चन पर भी मैं आने वाले समय में आपके साथ इसी वीडियो में और आगे डिस्कशन लेके बढ़ूँगा। What is the difference between form 15G and 15H? ये एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है सर जो हमें ध्यान होना चाहिए, क्योंकि हम एज अ पेई जब कोई फॉर्म सबमिट करने जाते हैं तो हमें पता हो कि हमें 15G देना है या 15H देना है। तो दो बातें मैं आपके सामने लेकर के आऊँगा सर। ये पॉइंट तो आप सब खूब समझते हैं कि 15G नॉन सीनियर सिटीजन देता है और 15H एक सीनियर सिटीजन असेसी देता है, ठीक है। यानी यदि आपकी उम्र 60 साल या उससे अधिक है तो, तो आपको फॉर्म 15H देना है रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर में कभी भी। और अगर आपकी उम्र किसी भी पर्टिकुलर डेट को रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर में 60 साल नहीं होगी तो आप 15G सबमिट करेंगे। ये तो हुआ एक पॉइंट, मैंने इसी को और स्पष्ट तरीके से यहाँ लिख दिया। Only difference between 15G 15H is with respect to senior citizen resident in India who can fill form 15H. अगला पॉइंट देखिएगा, even when the total payment to him or her exceeds the basic exemption limit. ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है सर। मान लीजिए मेरी बैंक के पास में एफडी है, या तो मेरी एज सर 40 इयर्स है या मेरी एज 65 इयर्स है। अगर एज मेरी 40 इयर्स है तो आप समझते हैं कि हाँ सर मुझे 15G देना है, और अगर मेरी एज 65 ईयर है तो आप समझते हैं मुझे फॉर्म 15H देना है। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल मेरी ब्याज की आय 3 लाख रुपए है और मैं बैंक को 15G देना चाहता हूँ, बैंक मेरे से 15G नहीं लेगा। क्यों नहीं लेगा दोस्तों? क्योंकि मुझे जो पेमेंट होना है इस साल वो अबाउ एग्जम्पशन लिमिट है, यानी 2.5 लाख रुपए से ऊपर है।
तो मूल बात क्या है सर, 15G उस परिस्थिति में आप सबमिट नहीं कर सकते जब रिलेवेंट पेयर जो आपको पेमेंट कर रहा है अगर उसके द्वारा किया गया भुगतान बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है। चाहे ये बात अलग है कि डिडक्शंस वगैरह क्लेम करके आपकी total income below exemption limit आ जाए, लेकिन अगर वो व्यक्ति आपको जो भुगतान कर रहा है वो भुगतान during the financial year basic exemption limit यानी 2.5 लाख से ज्यादा है तो आप 15G सबमिट नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों ऐसी कोई रेस्ट्रिक्शन सीनियर सिटीजन असेसी के लिए नहीं है। यानी मान लीजिए मैं सीनियर सिटीजन हूं विद 65 इयर्स ऑफ एज, मेरी एग्जम्पशन लिमिट 3 लाख है, लेकिन मुझे बैंक 3.5 लाख का इंटरेस्ट का भुगतान कर रहा है और मैं 15H सबमिट कर रहा हूं, तो भी सर बैंक 15H एक्सेप्ट करेगा। ये एक मूलभूत डिफरेंस है जो आपको 15G और 15H में ध्यान रखना चाहिए। यहां आपके साथ मैं टीडीएस एग्जम्पशन लिमिट्स बता रहा हूं, यानी अगर आपको जो मैंने यहां पर पेमेंट्स बताए हैं, जो अमाउंट बोले हैं, अगर इतना ही पेमेंट साल भर का आएगा तो आपको 15G 15H देने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि टीडीएस लगेगा ही नहीं। लेकिन अगर इन थ्रेशोल्ड लिमिट से यहां जो दी गई अमाउंट की राशि है यदि उससे ज्यादा का पेमेंट है तो टीडीएस कटने की संभावना है। आपको ऐसी परिस्थिति में फिर 15G 15H सबमिट करना चाहिए। What are the nature of payments? Income tax act 1961 का रिलेवेंट सेक्शन क्या है, रेट ऑफ टीडीएस क्या है एज ऑन डेट, यानी एज ऑन डेट मतलब मैं आज की डेट में जुलाई 2020 में बात कर रहा हूं। Amount in rupees for the financial year कितनी है जहां तक टीडीएस नहीं कटेगा, और इसके ऊपर टीडीएस अगर कट रहा है और आप नहीं चाहते टीडीएस कटे तो आप 15G 15H सबमिट करिए। से interest on securities section 193 में सर 7.5% की टीडीएस की रेट है। पांच हजार रुपए साल तक का अगर भुगतान है तो टीडीएस ही नहीं है, उससे ऊपर है तो आपका टीडीएस लगेगा, इस रेट पे टीडीएस लगेगा। आप चाहते हैं टीडीएस नहीं कटे तो आप 15G 15H सबमिट कर सकते हैं। लेकिन सर अगर आपकी लिस्टेड सिक्योरिटी है जो डीमेट फॉर्मेट में है, वहां आपको किए गए भुगतान पर कोई टीडीएस लगना ही नहीं है, तो आपको 15G 15H देने की जरूरत नहीं है। मैं फिर इसे उदाहरण से बोलता हूं। मान लीजिए मैंने एल एंड टी कंपनी के 10 लाख रुपए के बॉन्ड्स जो कि लिस्टेड हैं डीमेट फॉर्मेट में खरीदे, एल एंड टी मुझे साल में 8% की रेट से ब्याज दे दे, दे देती है, तो उस ब्याज पर एल एंड टी मुझसे टीडीएस ही नहीं काटेगी। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो आपको पता होना चाहिए सर, 15G 15H में ये बोल देने से कि ये पर्टिकुलर अमाउंट पे टीडीएस नहीं काटिए, इसका मतलब ये नहीं है कि इनकम एग्जम्प्ट है, इनकम निश्चित रूप से टैक्सेबल होगी, लेकिन आपको टीडीएस नहीं कटाना, उसके लिए आप 15G 15H दे रहे हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। आगे देखिए सर, Interest other than interest on securities जैसे एफडी, लोन वगैरह, वहाँ पर Section 194A में अगेन साढ़े सात परसेंट की टीडीएस रेट है। मैं आज की बात कर रहा हूँ जुलाई 2020 में। अगर आपको चालीस हजार रुपए तक का पेमेंट हो रहा है बैंक द्वारा, पोस्ट ऑफिस द्वारा, कोऑपरेटिव बैंक द्वारा, या पचास हजार रुपए तक का पेमेंट हो रहा है और आप सीनियर सिटीजन हैं, तो आपसे बैंक टीडीएस ही नहीं काटेगा। और बाकी सब केसेस में सर ये जो लिमिट है पाँच हजार रुपए की है, यानी पाँच हजार से ऊपर होते ही आपको साढ़े सात परसेंट की रेट पे टीडीएस कटेगा। अब यदि पेई चाहता है टीडीएस ना कटे तो ऐसा पेई 15G 15H सबमिट कर सकता है। इसी प्रकार से दोस्तों डिविडेंड जो फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 से टैक्सेबल होने लगा, Section 194 में टीडीएस कटेगा साढ़े सात परसेंट की रेट से। अगर aggregate payment by a company to the share holder, may be equity share holder और प्रेफरेंस शेयर होल्डर, पाँच हजार रुपए से ज्यादा है साल में अकाउंट पे चेक से, तो ऐसी परिस्थिति में टीडीएस कटेगा एट द रेट 7.5%। ऐसे ही दोस्तों इंश्योरेंस कमीशन Section 194D में अगर पंद्रह हजार से ज्यादा का भुगतान है तो 3.75% रेट से टीडीएस कटेगा। आप चाहते हैं टीडीएस न कटे तो आप 15G 15H पंद्रह हजार से ऊपर की कमीशन के केस में सबमिट कर सकते हैं। इंश्योरेंस की मैच्योरिटी Section 194DA कहता है साहब 1 लाख से ऊपर के भुगतान पे 3.75% रेट से इनकम कंप्राइज देयर इन पे टीडीएस कटेगा। आप चाहते हैं टीडीएस न कटे, आप 15G 15H सबमिट कर सकते हैं। रेंट जहाँ किराए का भुगतान होता है सर, तो Section 194I में साढ़े सात परसेंट रेट पे टीडीएस है सर। यदि आपको भुगतान दो लाख चालीस हजार रुपए से ऊपर है, आप चाहते हैं दो चालीस से ऊपर के भुगतान पे टीडीएस ना कटे तो आप 15G 15H सबमिट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए दो लाख पचास हजार से ऊपर के रेंट के भुगतान पर सर जो रेलेवेंट पेयर है वो आपसे 15G नहीं लेगा। हाँ 15H ले सकता है, जैसा मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया। इसी प्रकार से दोस्तों पीएफ विड्रॉल में Section 192A में साढ़े सात परसेंट टीडीएस की रेट है, पचास हजार रुपए तक के भुगतान पे टीडीएस नहीं है, पचास हजार से ऊपर के भुगतान पे टीडीएस है। आप चाहते हैं कि टीडीएस न कटे तो ऐसी परिस्थिति में आपको 15G 15H सबमिट करना होगा। Who can file form 15G 15H? कौन व्यक्ति 15G 15H भर सकता है दोस्तों? An individual being resident in India, ऐसा व्यक्ति जो कि इंडिविजुअल है और रेजिडेंट इन इंडिया है वो 15G 15H भर सकते हैं। And any person other than a company और फर्म, यानी फॉर एन एग्जाम्पल ट्रस्ट और अ सोसाइटी, जैसे मान लीजिए कोई हाउसिंग सोसाइटी है जो रिलेवेंट फ्लैट सोसाइटी के जो भी हाउस ओनर्स हैं उनसे मिलकर एक सोसाइटी बनी है, ये सब व्यक्ति सर 15G 15H सबमिट कर सकते हैं। लेकिन एक कंपनी, एक पार्टनरशिप फर्म, एक एलएलपी किसी भी स्वरूप में 15G 15H सबमिट नहीं कर सकती।
तो जब हमने ये देख लिया कि कौन 15G 15H सबमिट कर सकता है, तो ये भी देख लेते हैं दोस्तों कि who can't file form 15G 15H, an individual who is not a resident in India, यानी एनआरआई नहीं दे सकता, a person who is a company और अ फर्म और a LLP, and a person whose total payment for the prescribed nature from the relevant payer exceeds the basic exemption limit. ये रेस्ट्रिक्शन जो दोस्तों मैंने बोली ये 15G के केस में लागू है, 15H पर ये रेस्ट्रिक्शन लागू नहीं होगी। अब यहां पर दोस्तों मैंने प्रश्न लिया है how to fill form 15G 15H। मेरी ओपिनियन में दो तरीके हैं सर, या तो आप 15G 15H मैनुअली दो कॉपी में सबमिट कर दीजिए या इलेक्ट्रॉनिकली भी सबमिट कर सकते हैं। आज की डेट में ज्यादातर बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में भी 15G 15H online fill up करने की सुविधा दे रहे हैं, लेकिन उसके लिए आपको रिलेवेंट बैंक की साइट पर जाकर के वहां पर नेट बैंकिंग की फैसिलिटी के थ्रू या लॉगिन फैसिलिटी के थ्रू जाना है और फिर आपको इलेक्ट्रॉनिकली वहां पर 15G 15H सबमिट करने की सुविधा है। लेकिन अगर आप इलेक्ट्रॉनिकली नहीं भरना चाहते तो आज भी आप मैनुअली 15G 15H सबमिट कर सकते हैं। ये प्रोसेस सर कंपनीज के केस में बड़ी रिलेवेंट है, क्योंकि कंपनियां जो आज की डेट में डिविडेंड देंगी 5000 से ज्यादा, तो मान लीजिए मेरे पास में 10 कंपनियों के शेयर होल्डर हैं, तो मेरे को 10 की 10 कंपनियों में 15G 15H सबमिट करना पड़ेगा अगर मैं चाहता हूं कि वे मेरा टीडीएस न काटे। अब इस संदर्भ में मुझे यह देखना पड़ेगा कि कौन सी कंपनी मेरे को ऑनलाइन फैसिलिटी उपलब्ध करा रही है 15G 15H फाइल करने की। अगर मान लीजिए वो कंपनी मुझे 15G 15H की ऑनलाइन फैसिलिटी नहीं दे रही, तो साहब मुझे फिजिकली उनके रजिस्टर्ड एड्रेस पर, कॉर्पोरेट एड्रेस पर 15G 15H रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजना चाहिए। That is how my TDS will not be deducted. तो हालांकि ये प्रोसेस कम्बरसम है क्योंकि इस साल से डिविडेंड टैक्सेबल हो गया, तो सर 15G 15H अगर कंपनीज इलेक्ट्रॉनिक फैसिलिटी दें तो बहुत अच्छा है, इलेक्ट्रॉनिक नहीं देंगे तो ऐसी परिस्थिति में आपको मैनुअली 15G 15H उन तक पहुंचाना पड़ेगा। यहाँ दोस्तों मैं आपके सामने 15H का फॉर्मेट रख रहा हूं कि आपको क्या-क्या फिलअप करना है, कैसे फिलअप करना है, क्या बात का फिलअप करते समय ध्यान रखना है। 15G भी इसी फॉर्मेट पर है, केवल फर्क यह है 15G नॉन सीनियर सिटीजन देगा, 15H सीनियर सिटीजन देगा। टाइटल है साहब declaration under section 197A to be made by an individual who is of the age of 60 years और more claiming certain income without deduction of tax. एक बात इंपॉर्टेंट है, नोट करिए। मान लीजिए अप्रैल 2020 में मेरी आयु है 59 इयर्स 11 मंथ, तो इसका मतलब मैं अगले महीने 60 इयर्स की एज का हो जाऊंगा, तो मैं अगर आज ही 15H देना चाहता हूं तो क्या दे सकता हूं या नहीं? बिल्कुल दे सकता हूं सर। जिस व्यक्ति की उम्र रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर में एक भी दिन 60 इयर्स की हो जाएगी वो व्यक्ति 15H सबमिट करेगा, और यदि किसी भी दिन 60 इयर्स की एज नहीं आएगी तो ऐसी परिस्थिति में उस व्यक्ति को 15G देना है। अब देखिए डिटेल क्या क्या देनी है। Name of the assessee, that is the declarant, PAN number या आधार कार्ड। अगर आपका पैन नहीं है तो भी सर अब आप परिवर्तित व्यवस्था में बिना पैन के आधार से भी 15G 15H सबमिट कर सकते हैं, ये एक रिलीफ है। आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ बतानी है, कौन सा प्रीवियस ईयर है। अब ये बात समझिएगा सर, जैसे मान लीजिए, क्योंकि यहां पर लोगों से गलती हो जाती है, जैसे मान लीजिए वित्त वर्ष 2020-21 के लिए मैं 15G H सबमिट करना चाहता हूं, तो मुझे यहां पर फाइनेंशियल ईयर यानी प्रीवियस ईयर 2020-21 डालना है। यहां सर मेरा पता, name of the premises, road, area, town, state, मेरा पिन नंबर, ईमेल आईडी यदि है तो, मोबाइल नंबर, ये फिलअप करना है। क्या मैं असेस टू टैक्स हूं क्या? असेस टू टैक्स का मतलब है कि क्या मैं जनरली टैक्स देता हूं क्या, हाँ या ना, ये मेरे को इस पर फिलअप करना है। If yes, latest assessment year for which I have been assessed. Latest assessment year for which you have been assessed means या तो आपका सेक्शन 143(3 में, 144 में, 147 में कोई असेसमेंट हुआ है तो वो आपको यहां पर लिखना है। यदि कोई एक्चुअल असेसमेंट आप पर नहीं हुआ तो मेरी ओपिनियन में यहां कुछ फिलअप करने की जरूरत नहीं है। Estimated income for which this declaration is made, मान लीजिए मुझे इस साल बैंक से 2,15,000 का ब्याज आएगा तो मैं यहां मोटा मोटी अमाउंट फिलअप कर सकता हूं कि हाँ साहब इस साल मुझे 2,15,000 ब्याज का आना है। Estimated total income of the previous year in which the income mentioned in column 15 is to be included. अब मुझे ये भी बताना है कि बैंक से तो मान लो 2.15 आएगा और मुझे टोटल मिला के 2,35,000 की ही मेरी टोटल इनकम होनी है, क्योंकि बैंक ये देखेगा कि क्या मेरी total income above exemption limit तो नहीं है। यदि है तो बैंक मेरा 15G नहीं लेगा। हाँ, 15H में उसे एक्सेप्ट करने में कोई दिक्कत नहीं। Detail of form 15H other than the form filled for this previous year if any, यानी मैंने किसी और जगह भी फॉर्म 15H सबमिट किया है तो उसकी डिटेल भी मांग रहा है। अब लोग जनरली ये डिटेल्स भरते नहीं है, भरना चाहिए। Total number of form of 15H filed, aggregate amount of income for which 15H is filed by the assessee. Then eighteenth column में details of income for which the declaration is filed. आपको बताना है सर कि आपकी कौन सी सिक्योरिटीज हैं, से आपका एफडी है, आपकी एलआईसी पॉलिसी है, आपका रेंट है, आप किसके ऊपर चाहते हैं कि टीडीएस ना कटे, उसका नेचर ऑफ इनकम बताइए, कौन से सेक्शन में टीडीएस कटना है। मैंने आपके साथ सेक्शन डिस्कस किए सर, सेक्शन 192A, 193, 194, 194A, 194D, 194DA, 194I, वो आपको यहां पर फिलअप करते हुए चलना पड़ेगा। तो इस प्रकार से सर आपको यहां पर 15H फॉर्म भरना है।
यहां पर देखिए सर, आपको एक डिक्लेरेशन देना है। क्या डिक्लेरेशन वेरिफिकेशन देना है? I Anoop Bhatia do hereby declare that I am resident in India. इसलिए मैंने पहले बोला था कि रेजिडेंट ही देगा। Within the meaning of section 6 of the Income Tax Act 1961, I also hereby declare that to the best of my knowledge and belief, what is stated above is correct, complete and truly stated, and that the income referred to in this form are not includable in the total income of any person under section 60 to 64. आप ये भी कह रहे हैं कि मेरी इस इनकम को किसी और व्यक्ति के हाथ में क्लब करने की आवश्यकता नहीं है। I further declare that the tax on my estimated total income, including income referred to in column 15 and aggregate amount of income referred to in column 17 computed in accordance with provision of IT Act 1961 for the previous year ending on, that is 2021 in the present case, relevant to the assessment year that is AY 21-22 will be nil. और यहाँ फाइनली आपको सिग्नेचर करके ये पर्टिकुलर डिक्लेरेशन फाइल कर देना है। पार्ट 2 जो है दोस्तों form 15G 15H का, ये आपको नहीं फिलअप करना, ये जो पेयर है जिसको आपने ये सर्टिफिकेट अपना डिक्लेरेशन दिया है वो इसे फिलअप करेगा। उस व्यक्ति को अपना यहाँ पर नाम, अगर वो आपको यहाँ पर कोई पर्टिकुलर टीडीएस की एक्नॉलेजमेंट दे रहा है 15G 15H की, तो वो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर उस व्यक्ति को मेंशन करना है। ऑनलाइन प्रोसेस में तो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर मस्ट है। आपका पैन नंबर, ठीक है, Aadhaar number of the person responsible for paying, यानी पेयर को अपना पैन आधार मेंशन करना है, complete address, TAN number mention करना है, email, telephone number, amount of income कितनी वो आपको पे कर रहा है, आपने किस दिन डिक्लेरेशन मेक किया, and the date on which the relevant income has been paid और क्रेडिटेड, एंड फाइनली वो अथॉरिटी उसे सिग्नेचर करके इस फॉर्म की एक कॉपी, जो आप दो कॉपी में फाइल करेंगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास फाइल करने के लिए लाइबल है। यहां देखिए दोस्तों प्रश्न है, what is the last date of filing form 15G 15H? No last date fixed, however such form must be filled and provided to the payer on or before the date of deduction of tax at source. देखिए होता क्या है सर, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मेरा फर्स्ट क्वार्टर में टीडीएस कट गया, मैं सेकंड क्वार्टर में जा सकता हूं 15G 15H लेके, सेकंड क्वार्टर में टीडीएस कट गया, मैं थर्ड में जा सकता हूं, फोर्थ में भी जा सकता हूं। लेकिन साहब जिस पीरियड के लिए टीडीएस कट गया और मैं सब्सिक्वेंटली 15G 15H दे दूं, तो मैं ये चाहूं कि अब पेयर जो टीडीएस काट चुका है वो मुझे वापस करे, वो देने के लिए लाइबल नहीं है। तो I have to be careful. और इसलिए सर साल के बिगिनिंग में या ट्रांजैक्शन जब आपका होने वाला है पेमेंट वगैरह, उससे पहले पहले 15G दे देते हैं तो बहुत अच्छा है। Whether single form to be filled for a year, yes sir, एक साल के लिए एक ही फॉर्म आपको फिलअप करना है एक पेयर को। लेकिन अलग-अलग पेयर है, मान लीजिए मेरा पीएनबी में भी खाता है, यूनियन बैंक में भी खाता है, देन किसी और बैंक से फेडरल बैंक में भी खाता है, तो मुझे हर बैंक को अलग-अलग जाकर के 15G 15H देना पड़ेगा। Once 15G 15H is provided for a year, Whether in the next year again such form is to be submitted. यहाँ सर लोगों से कॉमन मिस्टेक होती है कि वो बैंक से भी या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से कंप्लेंट करते हैं, साहब मैंने आपको पता है मैं हर साल आता हूँ 15 जी 15 एच देता हूँ, इस साल में 2 महीने क्या डिले हुआ आपने टीडीएस काटा। तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को आपको हर साल बिगिनिंग में ही सर 15G 15H देना है। अगर आप डिले करेंगे तो उतने पीरियड के लिए अगर बैंक टीडीएस काटेगा तो ये बैंक की गलती नहीं है। तो we have to be cautious about these kind of aspects. कुछ अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट सर जो मेरी नजर में थे मुझे लगा आपसे डिस्कस करूँ। 15H, 15G, if not filed electronically, if filed physically, it should be in 2 copies. What if 15G, 15H submitted but not accepted, up-, updated? ये एक बड़ी प्रैक्टिकल समस्या है जो मैंने देखा है असेसीज एट लार्ज फेस करते हैं कि मैंने एक फिजिकल कॉपी भेज दी 15G 15H की, बैंक को दे भी आया जाकर के या रिलेवेंट पेयर को दे भी आया और फिर भी उसने 15G 15H को ध्यान नहीं रखा, टीडीएस जमा करा दिया। अब मैं किससे लड़ूँगा सर, उन्होंने तो टीडीएस काट दिया और एक बार काट के जमा करा दिया तो फिर पेयर आपको रिफंड नहीं कर सकता है। हाँ, पेयर केवल आपके चेताने पर आगे के पीरियड के लिए 15G 15H को इफेक्ट देने के लिए लाइबल है। पीछे टीडीएस कट गया तो सर वो कट गया। तो हमें कोशिश यही करनी है कि सर पेयर को हम प्रॉपर सूचना दे दें, प्रॉपर तरीके से उसे कम्युनिकेट हो जाए कि मेरा 15G 15H सबमिट हो गया है। और फिर भी अगर पेयर गलती करेगा सर तो पेई को फिर वहाँ पर रिटर्न भर के ही रिफंड क्लेम करना है। एक बात दोस्तों मैं यहाँ जोड़ना चाहूँगा कि देखिए मैंने ये पाया है कि कई बार लोगों का गलती से 15G 15H कंसिडर नहीं होता तो टीडीएस कट जाता है और वो ये सोचते हैं कि साहब चलो अब की बार गलती से टीडीएस कट गया, मैं रिटर्न नहीं भरता, अगली बार से मैं ध्यान रखूँगा 15G 15H की प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट लूँ, बैंक को भी दो बार चेताऊं, खुद भी चेक कर लूँ। तो वो इस प्रिजम्पशन में कि अगर मैंने रिटर्न भरी रिफंड क्लेम करने के लिए छोटा सा रिफंड है तो फिर हर बार मुझे रिटर्न भरनी ही पड़ेगी, ऐसा कोई रूल नहीं है। आपका अगर बैंक ने गलती से टीडीएस काटा है, पेयर ने गलती से टीडीएस काटा है, आप अपनी रिटर्न भरिए सर, रिफंड क्लेम करिए, income tax department will be please to refund to you. तो मैं कतई ये नहीं बोलूँगा सर कि टीडीएस अगर कट गया और थोड़ा सा अमाउंट है तो आप रिटर्न ना भरें सर। क्यों नहीं रिटर्न भरे? रिटर्न भरिए, आपकी जो भी लेजिटिमेट इनकम है वो दिखाइए, जो आपका टीडीएस ड्यू बनता है वो लीजिए। मैंने यहाँ तक देखा है सर कि बहुत से लोग जिनका टीडीएस कट गया रिटर्न नहीं भरते, या तो बाद में चे-, चेता आता है उनको, यानी उन्हें लगता है अरे यार मैं भर लेता, रिफंड क्लेम कर लेता, या उन्हें बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नोटिस भेज रहा है, पूछ रहा है कि साहब टीडीएस कटा आपने रिटर्न क्यों नहीं भरी। तो डिपार्टमेंट के भी प्रिजम्पशन ये हो गया कि साहब टीडीएस कटता और ये व्यक्ति रिटर्न नहीं भरा, इसका मतलब गड़बड़ है। तो इसलिए इट इज बेटर कि wherever TDS is deducted even if wrongly you should file your return. हाँ, अगर 15 जी 15 एच दे रखा है और आपकी ओवरऑल टोटल इनकम निल है तो सर आपको रिटर्न भरने की आवश्यकता नहीं है। What if if you are not eligible but you submitted 15G 15H, And you have submitted form 15G 15H। तो क्या होता है सर, कई बार मान लीजिए मुझे लगा कि इस साल मेरी एफडी इतनी है कि मेरे को केवल 2.5 लाख का ब्याज आएगा, मैंने 15G 15H दे दिया, बाद में मैंने एक एफडी और कराई और अब मेरा पेमेंट ऊपर निकल गया, यानी पता चला, या मान लीजिए मैंने 15G 15H दिया 1 लाख के ब्याज के लिए, ब्याज 1 लाख लिया, अल्टीमेटली मेरी टोटल इनकम 4 लाख हो गई। तो मेरा 15G 15H एक प्रकार से गलत है दोस्तों, लेकिन कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आप जो भी फाइनल टैक्स लायबिलिटी आपके हिसाब से बनती है वो आप अपने रिटर्न में पे करें और अगले साल के लिए अपनी पोजीशन को सही प्रकार से रिव्यू करें। The payer shall be responsible to deliver one copy of Form 15G 15H to the CIT on or before 7 day of next month in which the declaration is furnished to him. ये पॉइंट मैंने टीडीएस पेयर के लिए लिखा है, यानी इनकम पेयर के लिए, कि उसको भी क्या करना है, अगर आपसे डिक्लेरेशन आया है तो अगले महीने की 7 तक उस व्यक्ति को यानी पेयर को वो डिक्लेरेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फाइल कर देना है, ये उस व्यक्ति की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हालाँकि दोस्तों ये वीडियो 15G 15H पर थोड़ी लंबी रही, लेकिन क्योंकि 15G 15H ऐसा पर्टिकुलर मैटर है जिस पर बहुत सी क्वेरीज, बहुत से कंफ्यूजन्स चलते हैं, इसलिए मैंने आपका बहुमूल्य समय लिया, आपको ये चीजें अपडेट करी। आई होप ये वीडियो आप तक एक सही प्रकार से नॉलेज पहुँचाने के प्रयास के रूप में सिद्ध होगी। यदि आपकी कोई क्वेरीज हो या आप किसी और विषय पर मुझे वीडियो बनाने का कोई पर्टिकुलर सुझाव देना चाहें, यू आर मोस्ट वेलकम. मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।